हाय गाइज, आइए हम लोग मार्केट में आज के प्राइस एक्शन को रीड करते हैं, जो कि आज क्रेजी वोलेटिलिटी थे मार्केट में और मार्केट में अच्छा खासा डायरेक्शनल मूव था और चाहे बाइंग हो या सेलिंग हो, दोनों साइड में अच्छा खासा डायरेक्शनल मूव था। और चौबीस एक सौ से मार्केट चौबीस पाँच सौ तक गया था, मतलब कि चार सौ पॉइंट अपर साइड मूव किया है। और चौबीस से छः सौ से चौबीस एक सौ पाँच सौ पॉइंट नीचे मूव किया है, मतलब ऊपर और दोनों नीचे साइड दोनों साइड मूव है। ओके, हमें ये देखना है कि मार्केट, चूँकि देखो मार्केट जब भी लेवल पे अगर ओपन होगा ना तो मार्केट उसी हिसाब से रिएक्ट भी करेगा। इस चीज़ को हमेशा आपको ध्यान रखना चाहिए कि मार्केट अगर लेवल पे ओपन होगा तो अब यहाँ पे आप एक चीज़ को ध्यान रखो, क्या चीज़, कि ये सेलर का लेवल था और मार्केट एग्जैक्ट वहीं पे ओपन होगा तो पहले सेलिंग आएगी, और जब पहले सेलिंग आएगी तो हमें सेलिंग के लिए कहाँ तक का हमें टारगेट रखना है भाई। तो सिंपल सा बात है कि यहाँ से फिब लगा देंगे टॉप तक का और पॉइंट फाइव और पॉइंट सिक्स के लेवल तक का हम टारगेट लेके चलेंगे, या फिर हमारा जहाँ पे ये हाई है यहाँ तक का आप लेके चलो। तो ये क्लियर था कि हमारे पास में इस जगह पे आएगा जब मार्केट तो हमें प्रॉफिट बुक करना है और यहाँ पे एक ट्रेड लेना है बाई का, ठीक है। यहाँ पे हमें एक ट्रेड क्या लेना है, बाइंग का लेना है, और इसके लिए हमें फाइव मिनट पे शिफ्ट होना पड़ेगा। तो चलिए फाइव मिनट पे शिफ्ट हो गए हम। तो यहाँ पे आप देखो मार्केट ने थोड़ा टाइम पास किया और टाइम पास करने के बाद जब अपर साइड निकला तो अपर साइड में हमारे पास लेवल क्या होगा, तो अपर साइड जो हमारा लेवल होगा वो सिंपल होगा कि यहाँ से नीचे तक का हम लेवल लेके चले तो एग्जैक्ट पॉइंट फाइव और पॉइंट सिक्स का लेवल हमारा ये आ रहा है यहाँ से। तो हमें अपर साइड का भी हमें टारगेट था कि हमें जो है यहाँ तक का हमें लेना है, ठीक है। मार्केट ने यहाँ तक आपको दिया है, कोई दिक्कत नहीं है। तो ऊपर साइड का टारगेट आपको मिल गया, नीचे साइड का मिल गया। अब अगर इसके ऊपर निकलेगा तो प्राइस एक्शन चाहिए, जो कि नहीं हुआ, मार्केट नीचे तोड़ दिया। तो हम अब शॉर्ट का पोजीशन बनाएंगे यहाँ से। देखो आप अगर ध्यान से देखोगे तो नीचे ये लो जो लो लगा है एग्जैक्ट, मतलब कि मार्केट जो है यहाँ से अब लोअर लो में कंफर्म करके प्राइस एक्शन बनाना शुरू कर दिया है और ये मार्केट यहाँ तक का लेवल दे दिया, नीचे तक का। ओके, जब नीचे तक का लेवल दे दिया तो हमको अब यहाँ पे जो ट्रेड बना है, कहाँ कहाँ पे ट्रेड बना है, तो एक ट्रेड हमने यहाँ बनाया जिसका टारगेट हमें पहले से पता था कि उसका टारगेट हमारा ये होगा। ओके, इसको पहले मिटा दें, उसका टारगेट हमारा ये होगा। उसके बाद अगेन हमारे पास एक ट्रेड बना ऊपर साइड में यहाँ पे, जिसका हमें टारगेट, हमारा टारगेट था कि अगर लो ब्रेक करेगा तो हमारा नीचे तक का, तो हमें अच्छा खासा टारगेट मिल गया। अब यहाँ पे आपको बैठ के थोड़ा इंतज़ार करना पड़ेगा। इंतज़ार इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि ये जो बाइंग आई है यहाँ से अगर हम फिब लगाएंगे इस लेवल तक का, तो हमें थोड़ा सा इसको और ऊपर शिफ्ट करना पड़ेगा। तो अगर हम यहाँ से, अगर हम इस लेवल से अगर हम फिबोनाची लगाते हैं इसका, तो पॉइंट फाइव और पॉइंट सिक्स के लेवल पे आ करके मार्केट को पहले रिएक्शन देने दो। तो मार्केट ने यहाँ पे रिएक्शन दिया और यहाँ से बाइंग आई, तो हम अब यहाँ से क्या करेंगे, बाई करके चलेंगे। अब इसका टारगेट क्या होगा, तो इसका टारगेट यही रेजिस्टेंस रहेगा जो एग्जैक्ट मार्केट ने हिट किया और उसके बाद फिर मार्केट वहीं क्लोज हो गया। मतलब हमारे को आज कितना ट्रेड मिला दिन भर में, और तो हमारे को ट्रेड मिला कितना, चार ट्रेड मिला। एक सुबह में अगेन आपको यहाँ पे देखो एक ट्रेड ये मिला शॉर्ट किए जिसका टारगेट ये था। इसके बाद यहाँ से बाई किए तो एक ट्रेड ये मिला, अगेन आपने यहाँ से शॉर्ट किया तो एक ट्रेड ये मिला, अगेन यहाँ से बाई किया तो एक, चार ट्रेड मिला। और चारों का लॉजिकल आपको लेवल निकालना आ गया। वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।